नमस्कार दोस्तों तो कैसे हैं आप सब और आज इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप लोग अपने कौनसे भी Android डिवाइस में MIUI 12 के नौटिफिकेशन पैनल को इंस्टॉल कर सकते हैं वो भी ऑफिशल मिथट से यह आप आपको प्लेश्टोर पर ही देखने हो मिल जाएगा मतलब आपको इस एप को इंस्टॉल करने के लिए कोई भी धर्ट पार्टी वेबसाइट पर जानने की ज़रूरत नहीं है तो सारा का स अगर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर इसका जो बीटा वर्जन था वो यहां पर पहले ही रिलीज हो चुका था बट यह आप लोगों को पहले प्लेश्टोर पर देखने हो नहीं मिलता था इसके लिए आप लोगों को अलग से जो एपी की वह आपर साइड़ोड करनी पर देखने हों मिल गया है तो यहां पर इसके जो डाउनलोड जे वह भी बहुत कम है तो यह आप लोगों को डेरिकली प्लेश्टोर पर देखने हो नहीं मिलेगा आप जो सिंपली स्टेप्स को फॉलों कीजिए इस एप को डूडने के लिए प्लेस्टोर के उपर तो यहा यहां पर आप लोगों को नीचे ऑल अजन है तो यहां पर आप लोगों को एकदम लास्ट में यह मैं कंट्रोल सेंटर वाली एप देखने हो मिल जाएगी तो यहां पर आप लोगों को क्लिक करेंगी तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं अभी तक इस एप के 500 करते हैं फिर दिखते हैं तो यहां पर जैसे ही आप लोग फ़स्ट है में सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर इसका जो यूजर इंटरफेस है आप लोगों को कुछ ऐसा देखने हो मिलेगा जहां पर आप लोगों को इसको रन करने के लिए जो नेसेसरी परमिशन से उसको वालाव करना पड़ेगा और उसके बाद राइट स्वाइप करने पर आपको आपको आपका रिफ्ट स्वाइप करने पार आपको आपको सारे नॉटिफिकेशन देखने वह मिलेंगे तो यहां पर यह सीम युए-टोइल की तरह कामकरते हैं तो यहां पर आप लोगों को इस को बहुत सारे औप्शन देखने हो मिल जाते हैं अगर अगर हम लोग चलते सबसे पहले लेयाओट के अंदर यहाँपर लेयाओड मे आने के बाद आप लोगो को बहुत सारे कस्टमाइचन वाले options देखने हो नहीं हो मिल जातें जिसको आप लोग अपने साब से कस्टमाइज कर सकते हैं उसके बाद अगर हम लोग जलते colors में तो यहाँ पर आप लोग जो ए background टाइप को भी चेंज कर सकते हैं जहाँ पर आप लोगों को live blur को option देखने हों मिल जाते हैं तो यहाँ पर एक notice है जैसे यहां पर live लरे कुछ पॉंच में senin पर देनी होगा। मैं आप लोगों को रेक्मेंड नहीं करुगा कि आप लोगों को रेकमे कुपरिंग पर्मीसन के तो clothing लीची को एकडो महें। एक टो कॉर्ज परिंड संसके कि आप लोगों ऑने शरेन के लिएगा। कस्टमाइज कर सकते तो यह पर अगर हम लोग बात करें इस background blur वाले option की तो यह जो option है मेरे device में तो work नहीं कर रहे हो सकता है आप लोगों के device में work कर जाए तो यह पर मुझे नीचे comments में जरूर बताएगा कि क्या यह option आप लोगों के device में work कर रहे है कि यह तो फिर आप भी भी lags और bugs देखने हो नहीं मिले हैं तो यह पर यह जो है पर सारे android devices में work करने वाली है चाहे आपका कौनसा भी custom UI हो यह जो है पर एकदम smoothly work करेगी तो यह पर अगर हम लोग overall बात करें इस app की तो यह पर एक बहुत ही lightweight application है 2.5 MB में हम लोगों को जो बहुत सारे option देखन देखने हो मिलते हैं और यह पर हम लोगों को जो है बहुत सारे customization के option भी देखने हो मिलते हैं तो यह पर अगर आप लोग जो है कस्टमाइजेशन को पसंद करते तो यह पर यह बेड़िनेटल आप लोगों के लिए बहुत ही साथा खास होने वाली है तो आप लोग जो एक डिवाइस के notification पैनल को बहुत ही अच्छे से कस्टमाइज कर सकते तो यह पर अगर हम लोग बात करें इस एप की बीटा वर्जिन की तो यह पर इस एप का बीटा वर्जिन पहले लॉंच हो चुका था बट वो इतना साथा स्टेबल नहीं था और प्ले स्टोर पर भी अवि अगर आप लोगों की बारी आप लोग इस एप को यूज कीजिए और अपना जो experience है हमार साथ नीचे comments में जरूर शेयर कीजिएगा और आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा यह भी आमें नीचे comments में बताएगा अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया तो इस व कि हम लोग जो है वीडियो को और भी जादा इंप्रूव कर पाएं अगर आप लोगों को ऐसे एमेजिंग टेक रिलेटेड कॉंटेंट को enjoy करना है तो हमारे चैनल टैक मैजिक को जरूर से subscribe की दिएगा मैं आप लोगों को मिलूँगा ऐसे किसी next interesting वीडियो में तब तक के ली थेंक फर डिली थेंक वाद मीठीन!